ऑलराइट मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं हारिस सुल्तान, एक Pakistani Mulhid। जहां जहां पे लोग उर्दू हिंदी बोलते हैं, पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान, चाइना, जापान, सबको मेरी नेक शुभकामनाएं। ये हरकतें क्या करते हैं मोमिनीन बाहर के मुल्कों में? बड़ा भी मैंने देखा फ्रांस के ऊपर बड़ा प्रोपेगेंडा चल रहा था, वो Sabir Shakir उसका नाम है, तोबा तोबा, उसको उसने पता नहीं कोई एक वीडियो का टोटा था, वो अमेरिका के शहरों का नाम <laughs> आई थिंक मुझे वो दिखाना चाहिए, ठहरो जरा, नहीं वो मुझे स्ट्राइक स्ट्राइक वो भी भेज देगा। ये बड़े बेगैरत हैं ये लोग। वो उससे वर्जीनिया, कोला कोलाराडो और फ्लोरिडा या राडो फ्लोराडो, पता नहीं बेचारे से बोला ही नहीं जा रहा। उसको पहले भी मैंने देखा उसको बोला नहीं। तो उसने एक वीडियो प्रोपेगेंडा वीडियो बनाई अभी एक दो दिन पहले फ्रांस के खिलाफ, फ्रांस की नफरत में। तो जाहिर बात है वो क्योंकि उससे पहले एक फ्रांस इमैनुअल मैक्रोन का मैंने आपको बताया था, एक बयान आया कि इस्लाम खतरे में, इस्लाम को हमने जो एक्सट्रीमिस्ट इस्लाम है हमने उसका मुकाबला करना है, जो बच्चों को दीनी स्कूल में भेजा जाता है वो अब नहीं भेजा जाएगा, पहले फ्रांसीसी स्कूलों में जाएंगे, वो फ्रेंच एजुकेशन पहले हासिल करेंगे, तो अब वो सख्त होंगे, जाहिर बात है। तो इस बगैरत ने ये नहीं बताया Sabir Shakir ने कि दो ये बयान उसने कब दिया, ये बयान उसने तब दिया जब तुम्हारा मोमिन मंडुल मंडी बहाउद्दीन से बहाउद्दीन से उठ के जाके वहां पे बेगुनाह लोगों को टोके से मार रहा था। इसकी कोई खबर नहीं पाकिस्तान में कहीं पे दी गई, कहीं पे इन्होंने शर्मिंदगी नहीं की, कहीं पे इन्होंने ये नहीं कहा कि वो बड़ा गलत हो गया, हमें इस तरह का काम नहीं करना चाहिए। अपने झूठे मुंह से ही कह दें कि इस्लाम अमन पसंद, बजाय इसके कि गोरों को बताएं कि इस्लाम अमन पसंदी का मजहब है, अपने लोगों को नहीं बताते कि इस्लाम अमन पसंदी का मजहब है, आप लोगों को जाकर टोकों से मत मारो, ये नहीं कहेंगे कभी। तब इनकी जबान लड़खड़ाती है क्योंकि मुनाफिक हैं ये लोग। उसी वजह से ये फिर उसके फ्रांस के ऊपर प्रोपेगेंडा करता है। अब ये क्या समझते हैं फ्रांस अपने शहरियों को मरवाई जाएगा? बल्कि नहीं, वो अभी मुसलमानों के ऊपर शामत आनी है अनफॉर्चुनेटली। जो बेचारे शरीफ लोग हैं, मैं एक स्टैट पढ़ रहा था कि पूरे फ्रांस में की जो पॉपुलेशन है मुसलमानों की नाइन परसेंट के करीब है, जो तकरीबन कोई पांच लाख के करीब बनता है, लेकिन सिर्फ मेरा ख्याल कोई पंद्रह या बीस हजार लोग ऐसे हैं जो बुरका पहनती हैं, टोटल बुरका। तो टोटल बुरके के ऊपर बैन है और मोस्टली मुसलमान जो है वो इसकी फेवर में है। लेकिन ये बाहर जो फ्रांस से बाहर रहने वाले मोमिनीन है, पाकिस्तान में, इंडिया, बांग्लादेश में या और मुल्कों में, इनको बड़ी चुल होती है कि भाई फ्रांस में तो जी बड़े बेड़े गर्क हो गए हैं, फ्रांस ने तो पाबंदियां लगा दी हैं। जो फ्रांस के मुसलमान है वो कह रहे हैं हाँ ठीक है, अभी टोटल जो बैन है ना, जो टोटल बुरका, जो टोपी वाले बुरके पहन के दीवारों में ठेठे खांदे रहंदियां ने औरतां, दीवार में जाकर टक्कर मार देती बेचारे, जाहिर बात है आगे आगे दुपट्टा वो आगे बुरका होता है नहीं नजर आ रहा होता बेचारियों को, तो उनको इतनी तकलीफ नहीं है। तो ये और हरकतें क्या करते हैं, ये तो एक हिस्सा है ना, और हरकतें क्या करते हैं ये देखें। अभी फ्रांस ने ये बैन कर दिया, ये मोमिनीन वहां पे जाके वर्जिनिटी का टेस्ट लेते हैं, सर्टिफिकेट देते हैं कि हाँ भाई ये हमारी बेटी वर्जिन है, आप इससे शादी कर लो, निकाह कर लो, क्योंकि वर्जिनिटी का बड़ा इनमें वो है। अब जरा इमेजिन करें अठारह उन्नीस साल की लड़की, अब फर्ज करें अगर वो वर्जिन नहीं है, या वर्जिनिटी का क्या टेस्ट होना है, ये तो वो हाइमन की बात होती है, हाइमन किसी भी वजह से टूट सकता है आपका, कुछ जो फीमेल लड़कियां किसी भी वजह से हाइमन टूट सकता है। तो ये, लेकिन ये मोमिनीन इतने ऑब्सेस्ड हैं सेक्सुअली, इतने पता नहीं क्या ये की खा के इन्हों मावा ने जमे हैं इन्होंने, ये इतने थोड़े हुए पागल किस्म के लोग हैं। तो उसके ऊपर ये टेस्ट लेते हैं वर्जिनिटी का। तो फ्रेंच गवर्नमेंट ने प्लान बनाया है कि जेल टर्म्स होंगी और फाइन्स मिलेंगे उन डॉक्टरों को जो ये वाला वर्जिनिटी का सर्टिफिकेट देंगे traditional religious marriages, religious marriages नहीं, मोमिनों मोमिनों की इस्लामी मैरिजेस के लिए। तो ये एक और, ये जो मैक्रोन ने अभी कहा था ना कि हमने ये जो कट्टर इस्लाम है इसके खिलाफ हमने काम करना शुरू कर देना, ये उसकी एक पहली कड़ी है। और ये आहिस्ता आहिस्ता इस तरह की चीजें होंगी और होनी चाहिए। कोई भी कोई भी बाशऊर इमेजिन करें कि पाकिस्तान में होता होगा इस तरह कि जाके बाप अपनी बेटी से पूछता होगा, हाँ भी बेटी धीए तेरी वर्जिनिटी कायम है कि नहीं? लेकिन ये लोग पता नहीं किस तरह जाके वर्जिनिटी का टेस्ट करवाते हैं, सर्टिफिकेट लेते हैं। आई मीन क्या बोला जाए अब इन लोगों के बारे में, क्या बंदा कहे। अब मुझे एक लड़की बता रही थी कि पाकिस्तान में कोई पता नहीं कोई इस तरह की चीज होती है कि कुछ लड़कियां होती हैं वो डरी होती हैं कि अगर उनका अगर हाइमन वगैरह किसी और वजह से टूट गया हुआ तो खावंद कहीं उनको ये ना कहे हैं तू तो वर्जिन ही नहीं है, अगर कोई ब्लीडिंग ना हुई, कोई खत खून ना निकला वेडिंग सुहाग रात वाले दिन, तो कई लड़कियां कोई पता नहीं कोई कैप्सूल सा कोई कोई चीज होती है वो अपने पीछे नीचे डाल लेती हैं और ताकि प्रिटेंड करें कि हाँ भाई खून निकला तो लड़की वर्जिन है। मुझे एक लड़की बता रही थी, बहुत पहले की बात है। तो उसमें अब देखो जरा क्या गुजर रही होगी उनके ऊपर, डरे हुए कि अगर अच्छा ना होगा, अगर अगर कोई ये चीज ना यूज करे वाकई खून ना निकले, वो कहेंगे वो लड़कियां हो तू तो खराब है, तू तो बदचलन है, उसको वहीं से पहले दिन से उसको मारना शुरू कर दें और वो बेचारी उसको पता है ना यार ये क्या हो गया मेरे साथ, क्या हो गया। तो ये बड़े अजीब ही किस्म के गंदे मुआशरे, पता नहीं कहाँ से अपने आप को बड़ा जबरदस्त मुआशरा समझते हैं। इसको बदलना बड़ा जरूरी है।
मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे PayPal या Patreon पर ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।